हेलो फ्रेंज, वेल्कम बेक टो एक इंडियन घर, आज हम बनाने जा रहे हैं पालक गोश, आई देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन्ट चीजों की जरूरत है दो बड़ी जुड़ी पालक, इसकी हमने डंडी निकाल ली है, एक किलो गोश, इसे अच्छी तरीके से वाश कर ले, दो बड़ी प्यास, इसे पीस ले, एकदम बारिक पीसना है हमें, और पीसने के वक इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं दानना है दो मिडियम साइज तवाटर, इसे काट ले, इस शेब में, एक कटोरी दही, अख्ये गरम मसाले, दो इलाईची, दो दालचीनी, पाज लॉंग, पाज काली मिल्च, छे कनी लसन, पाज से छे हारी मिर्च, इसे हमने बारिक काट लिया है, नमक, स्वाद अनुसाल, दो चोटे चमच अदर गलसन का पेस्ट, एक चोटा चमच हल्दी, एक चोटा चमच गरम मसाला पाउडर, एक चोटा चमच जीरा पाउडर, एक चोटा चमच धनिया पाउडर, आदा चोटा चमच काली मिर्च पाउडर, आई ये बनाना शुरू करें पालक गोश, सबसे पहले हम गोश को मसाले लगा लेंगे, इसमें दाले अदर गलसन का पेस्ट, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, हल्डी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और इन पीजों को अच्छी तरीके से मिला लें, मिलाने के वक्त ध्यान रखें, हाथ को अच्छी तरीके से वाश करना है, अच्छी तरीके से मसाले मटन को लग चुके है, गोश को लग चुके है, अब हम इसमें दालेंगे दही, और इसे भी अच्छी तरीके से मिला लेंगे, यह अच्छी तरीके से मिल चुका है, मटन को गोश को मसाला अच्छी तरीके से लग चुका है, अब हम प्यास को भूल लेंगे, प्रेशर कुकर को हमने गेस नेम पे रख लिया है, अब हम इसमें दालेंगे चीन बड़े चमश तेल, तीन बड़े चमश तेल दाल दिये हैं, अब हम इसमें दालेंगे अख्य गरम मसाले, दाल्चिनी, पड़ी, लाइची, लौ और कालिमिच, और इसे 10-20 सेकेंड फक्ते तोड़ा सा हमने इसे रोस्त कर लिया, अब हम इसमें दालेंगे प्यास, और इसे भूल ले, प्यास को हमने हलका सब पिंकिश होने तक भूल लिया, अब हम इसमें दालेंगे कट हुए टमाटर, ऑर इसे भी बूल- लेंगे, और इसे भूल- बूल- ये और और इसमें दालेंगे ररी मिल्च, बारी कटे हुई ररी मिल्च, अच्छी तरीके से मिला लें। टमाटर सॉफ होने तथ हमेंसे पकाना है। तमाटर सॉफ हो चुका है। अब हम इसमें दालेंगे मटन जिसे हमने मसाला लगा के रखा था। और इसे अच्छी तरीके से भून ले। दस मिनिट तक हमने इसे अच्छी तरीके से भून लिया। अब हम इसमें दालेंगे दो ग्लास पानी। यह बड़तन जिसमें हमने गोश्ट को मसाले लगाये थे। उसमें थोड़ा मसाला बचा है। तो हम उसमें दो ग्लास पानी दाल कर इसमें दाल लेंगे। और इसी पानी में यह गोश्ट अच्छी तरीके से गल जाएगा। इसे हमें मिलाना है। और फिर हम इसे धाग देंगे, कवर कर लेंगे। और गोश्ट गलने तक हम इसे पकाएंगे। प्रेशर कुकर को हमने धाग दिया है, अब हम गोश्ट गलने तक इसे पकाएंगे। गोश्ट गलने तक हम पालक को उबाल कर पीस लेंगे। एक पतेली में हमने पानी उबालने रख लिया है। पानी अच्छे से गरम हो चुका है। अब हम इसमें पालक दालेंगे। पालक को हमने अच्छी तरीके से धोलिया है। अब हम इस गरम पानी में पालक दालेंगे। जब यह पालक डाले तो गैस प्लिन को स्लो रखे पालक हमें दाल दिये हैं और यह पालक को थोड़ा सा डूबो कर आदा से एक मिनिट इसे रखे एक से दो मिनिट रखने के बाद हम इसे निकाल कर थंडे पानी में दाल लेंगे थंडे पानी में इसे डाल दे यह पालक पुरी तरके से थंडी हो चुकी है अब हम इस पालक को जार में दालेंगे और फिर इसे एकदम बारिक पीस लेंगे पालक का हमने एकदम बारिक पेस्ट बना लिया है इसे अच्छी तरीके से पीस लिया है इसमें बिल्कुल भी पानी ना दाले इसे ऐसे ही पीस लेंगे इसे 6 सिटी के बाद हम इसे चेक कर लेंगे यह देख लेंगे हम पानी अच्छा से सुख चुका है थोड़ा बहुत पानी सुख चुका है और मतन भी गल चुका है इसे इसे सॉफ्ट हो चुका है अब हम इसे पतीले में निकाल लेंगे गोश और मसाले को हमने निकाल दिया है पतीले में इसमें पानी भी है और आप हम इसमें दालेंगे पालक तीसी हुई पालक और इसे अच्छी तरीके से मिला देंगे यह अच्छी तरीके से मिक्स हो गया अब हम इसे दस मिनिट तक मिडियम फ्लेंपे पकाएंगे 10 मिनिट हमने इसे अच्छी तरीके से पका लिया है अब हम इसमें दालेंगे काली मिर्च पाउडर काली मिर्च पाउडर दाले इसे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले आप देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा कलर आया है फ्रेंस और इसे 5 मिट तक और पका ले सालन थोड़ा पकने तक हम इसे बगार की तयारी करेंगे ये 5 मिट अच्छी तरीके से पक चुका है अब हम गैस प्लेम को बन कर देंगे और फिर हम इसे बगार दे देंगे तेल गरम हो रहा है और साइड में हम लसन को कूट लेंगे लसन की कनी को इस तरीके से कूटे कूट कर हमने गरम तेल में डाल दिया है ये अच्छी तरगे से लाल हो चुका है अब हम इसमें बगार डाल देंगे डाल दिया हमने आप इसे ठाक दे So friends, तयार है पालक गोश आप इसे नान, रोटी या जीरा राइस के साथ खाए कि बहुत टेस्टी लगता है और अगर आपको हमारी रेसेबी पसंद आई तो प्लीज लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें और friends, आप हमें इंस्टाग्राम और फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है Thank you friends